Hello friends, welcome back to our channel, जहां आप सीख सकते हैं इजी और स्वादिष्ट रेसिपीज़। आज हम बनाएंगे हेल्दी एयर फ्राइड वेजिटेबल्स। ये रेसिपी बहुत ही जल्दी बन जाती है और बहुत ही इजी है। अब Air Fried Veggies बना रहे हैं तो चलिए जितनी भी फ्रिज में आपके वेजीज़ पड़ी हैं उन सबको बाहर निकाल लीजिए। तो हमने लिए हैं आलू, प्याज, शिमला मिर्च, जुकीनी, मशरूम, साथ में हमने लिया है पनीर, गाजर, ब्रोकली और जो भी आपके फ्रिज में सब्जियां हैं उन सबको आप यूज़ कर लीजिए। यहाँ बेबी पटेटोज़ में फोर्क की मदद से हम होल्स कर रहे हैं। अब यही पटेटोज़ को हम माइक्रोवेव करेंगे। अब पटेटोज़ जब तक माइक्रोवेव में हैं हम लोग अपनी वेजीज़ को पील कर लेते हैं और अच्छे से बड़ा-बड़ा काट लेते हैं। तो यहाँ हमने गाजर काट ली है, शिमला मिर्च को काट लिया है, जुकीनी को भी लंबा-लंबा काट लिया है, प्याज को भी डाइस कर लिया है। मशरूम को भी आप बड़ा-बड़ा काट लीजिए, इसको ज़्यादा छोटा मत करिएगा वरना एयर फ्राई होने के बाद ये बहुत ही छोटे हो जाते हैं। यहाँ ब्रोकली को भी हमने अच्छे से काट लिया है। इस रेसिपी की खास बात यह है कि यहाँ इतनी कलरफुल वेजीज़ का यूज़ हुआ है कि एंड प्रोडक्ट जब आप देखेंगे तो देखने में तो अच्छा लगेगा ही आँखों को और खाने में उससे भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। वेजीज़ कट करते करते आलूओं को मत भूल जाइएगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं कैसे फोर्क की मदद से हमने आलूओं को प्रेस कर लिया है। अब वेजीज़ कट हो चुकी हैं तो चलिए इसकी सीजनिंग की तैयारी करते हैं। उसके लिए हमने लिया है ऑलिव ऑयल, साथ में हम डालेंगे गार्लिक पाउडर। आप अपने टेस्ट के हिसाब से जितना भी यूज़ करना चाहें उतना कर सकते हैं। उसके बाद इस डिश को चटपटा बनाने के लिए थोड़ा सा चाट मसाला यूज़ करेंगे और साथ में थोड़ी सी काली मिर्च। कभी-कभी ऐसा होता है कि डिनर करने का ज़्यादा मन नहीं होता और कुछ लाइट भी खाने का मन है लेकिन वो हेल्दी भी होना चाहिए और रोटी सब्ज़ी का भी कई बार नहीं मन होता, तो उस दिन आप ये वाली रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। और देखिए काली मिर्च के बाद अब हम इसमें डाल रहे हैं ओरिका का पेरी पेरी मसाला। अगर आपके पास इस ब्रांड का पेरी पेरी मसाला नहीं है तो आप कोई भी पेरी पेरी मसाला यूज़ कर सकते हैं। सारी सीजनिंग को बहुत अच्छे से आप मिक्स कर लीजिए ऑलिव ऑयल के साथ और जितनी भी वेजीज़ कट करी हैं वो सब मिक्स कर दीजिए। वेजीज़ की जितनी क्वांटिटी है उसके हिसाब से हम नमक डालेंगे। तो चलिए अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं और फिर हमारी ये वेजीज़ को थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने के लिए रखते हैं।
थोड़ी देर वेजीज़ को मैरिनेट होने के बाद हम एयर फ्रायर की ट्रे में इसको अच्छे से इवनली स्प्रेड कर देंगे। डिफरेंट वेजीज़ का यूज़ करके ये ट्रे कितनी ही कलरफुल लग रही है और साथ ही साथ ये हेल्दी भी है। इसमें ब्रोकली है, आलू है, शिमला मिर्च है, प्रोटीन के लिए पनीर है। हमारे व्यूअर्स में से जो भी नॉन वेजिटेरियन हैं वो किसी भी तरह के मीट का भी यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि पहले से मैरिनेट किया हुआ हो और एयर फ्रायर की मदद से उसको अच्छे से पका सकते हैं। अब जब तक एयर फ्रायर में हमारी क्रिस्पी वेजिटेबल्स तैयार हो रही है, हम रेडी करते हैं एस्पैरेगस। तो हमने बटर को लिया है एक कढ़ाई में और उसके अंदर एस्पैरेगस को डाल दिया है। इसकी सीजनिंग के लिए आप इसमें नमक, गार्लिक पाउडर और ब्लैक पेपर डाल सकते हैं। थोड़ी सी टैंगीनेस के लिए आप इसमें नींबू भी डाल सकते हैं। अगर नींबू अवेलेबल नहीं है तो अमचूर पाउडर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। एस्पैरेगस तो मिनटों में रेडी हो जाता है, तो चलिए वेजीज़ पे भी थोड़ी नज़र मार लेते हैं। तो यहाँ मैं देख रही हूँ कि ऊपर की वेजीज़ क्रिस्प हो गई हैं। तो इस पॉइंट पे वेजीज़ को थोड़ी देर एयर फ्रायर से बाहर निकाल कर मिक्स करके वापस एयर फ्रायर में रखा जा सकता है ताकि सारी वेजीज़ इवनली कुक हो जाएं। तो यहाँ देखिए हमारी क्रिस्पी वेजीज़ रेडी है विद जूसी एस्पैरेगस। साथ में मैंने स्ट्रॉबेरी का एक बहुत अच्छा पंच बना लिया है। अगर आपको स्ट्रॉबेरी पंच की रेसिपी चाहिए तो हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइए। ऐसी ही अमेजिंग और इजी रेसिपीज़ के साथ मैं आपसे मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए like, share and subscribe to our channel. Bye bye, take care.